बिहार का एक ऐसा मंदिर जहां भगवान के साथ होती है भक्त की पूजा। हमारे देश में अनगिनत मंदिर मौजूद हैं, जिसमें से अधिकतर के पीछे कोई ना कोई कहानी जुड़ी हुई है। आपने किसी ऐसे मंदिर के बारे में सुना है जहां भगवान के साथ भक्त की भी पूजा होती है? बिहार के गोपालगंज जिले में एक ऐसा मंदिर मौजूद है। यहाँ से सिवाना जाने के रास्ते में थावे नाम का एक जगह है। यहाँ माता के एक रूप माता थावे वाली का मंदिर मौजूद है। यहाँ आने वाले भक्त माता थावे वाली को सहसीनी भवानी, थावे भवानी और रहसु भवानी के नाम से भी जानते हैं। बावन शक्ति पाठों में से एक इस मंदिर के पीछे ऐसी मान्यता है कि देवी दुर्गा यहाँ कामाख्या से चलकर कोलकाता होते हुए पटना के रास्ते यहाँ पहुंची थी। आपको बता दें, देश के बावन सिद्ध पाठों में से एक माना जाता है। इस मंदिर से जुड़ी राजा मनन सिंह अपने से बड़ा किसी और को माता का भक्त नहीं मानते थे। एक बार उनके राज्य में भयानक अकाल पड़ा तो लोग भूख से तड़प तड़प कर मरने लगे। महल हुआ खंडर तो तब्दील। एक मान्यता यह भी है कि थावे के मंदिर में ही माता का एक भक्त रहसु रहा, रहा करता था। वह दिन में दूसरे इलाकों से फसल काट कर लाता था और रात में उसमें दाने निकल जाते थे। राजा को जब यह बात पता चली तो वह ऐसा मानने से बिल्कुल इनकार कर दिया कि रहसु पर माता की कोई कृपा है। रहसु की सच्चाई जानने के लिए कहा कि अगर वह माता का भक्त है तो माता को वहां बुलाए। रहसु ने कहा कि अगर माता यहां आएगी तो राज्य पूरी तरह से बर्बाद हो जाएगा। रहसु के लाख कहने के बाद भी राजा नहीं माने। उनके बुलाने पर देवी कोलकाता, पटना और अभानी होते हुए थावे पहुंची। माता तो वहां आई, लेकिन उनके दर्शन के लिए राजा नहीं बचा और ना ही उसका राज्य और उसका महल पूरी तरह खंडर में तब्दील हो गया। माता के साथ भक्त की पूजा। ऐसा माना जाता है कि देवी ने जिस जगह पर दर्शन दिए थे वह पर माता जो थावे वाली मंदिर के नाम का एक विशाल इस मंदिर से कुछ ही दूरी पर रहसु भगत का मंदिर है। ऐसा माना जाता है कि इस मंदिर में आने वाले भक्त रहसु के मंदिर में अपनी हाजिरी जरूर देते हैं, अन्यथा उनकी पूजा अधूरी मानी जाती है। इस मंदिर के करीब ही मनन सिंह का खंडर आज भी मौजूद है। ये थी S M news report.